नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे 2023 में यहाँ पे bonus as well as split का धमाका करने वाले कंपनी के बारे में। ऐसी कौन सी कंपनी है यहाँ पे Bonus Split देके अपने शेयरों को मालामाल करने वाले और पूरे डिटेल में जानने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में Disclaimer, जो भी कंपनी है एक छोटी कैटेगरी में, स्मॉल कैप कैटेगरी में आते हैं तो ऐसे स्टॉक में हमेशा रिस्क रहते हैं। तो जो भी पैसा लगा रहे सिर्फ सीखने के लिए खुद का स्टडी करने के बाद पैसा लगा सकते हैं। ये तो हो गया Disclaimer. अब आ जाते हैं एक्चुअल न्यूज़ के ऊपर। तो जैसे कि यहाँ पे जो Sarveshwar Foods कंपनी है, इन्होंने अनाउंसमेंट किया था bonus as well as split का। तो जब भी Bonus Split की बात होती है, जो भी एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है, जो भी खरीदने वाले हैं, इनको बहुत बड़ा फायदा होता है क्योंकि स्टॉक में बहुत बड़ी तेजी आती है और उनको बहुत सारे एक्स्ट्रा शेयर मिल जाते हैं। तो जैसे कि अब तक की रिटर्न देखा जाए तो 76% के रिटर्न दे 2-3 साल के अंदर एक अच्छे रिटर्न दे और एक्चुअल रिटर्न जो बने 2022 के बाद कंपनी ने बहुत ही शानदार और दमदार रिटर्न दे अपने शेयर होल्डर को। ये तो हो गया स्टॉक के बारे में। तो कंपनी करती क्या है वो देखेंगे। उसके बाद बोनस न्यूज़ का जो record date set किया है कंपनी ने उसके ऊपर जंप कर लेते। तो जैसे कि जो Sarveshwar Foods जो कंपनी फूड सेक्टर में कंपनी काम करते हैं और इनका जो मेन ब्रांड है बासमती राइस, इनका मेन ब्रांड है, आपने देखा रहेगा मार्केट में अवेलेबल रहेगा। तो यहाँ पे कंपनी का बिजनेस तो बहुत ही शानदार है। फूड सेक्टर में जो भी FMCG sector में जो भी कंपनी काम कर रहे हैं, इनका बिजनेस कभी भी डूबेगा नहीं क्योंकि यहाँ पे फूड की जो डिमांड है लगातार बढ़ती रहती है। ये तो हो गया कंपनी के बिजनेस के बारे में। अब देखते हैं एक्चुअल न्यूज़ क्या है। तो जैसे कि कंपनी ने सेट किया था 2:1 का बोनस, यानी आप लोगों को एक शेयर के बदले 2 एक्स्ट्रा शेयर मिलने वाले थे। इसके अलावा कंपनी ने अनाउंसमेंट किया था स्टॉक स्प्लिट, एक शेयर के बदले 10 शेयर। तो आप सोच सकते हैं bonus as well as stock split का तड़का है, एक साथ लगने वाला है। तो जिसने भी लॉन्ग टर्म से होल्ड करके रखा है इनको बहुत बड़ा फायदा होने वाला है क्योंकि स्टॉक में लिक्विडिटी बढ़ने वाली है और स्टॉक का प्राइस यहाँ पे लगातार बढ़ सकता है। तो इसका record date क्या है? Record date कंपनी ने सेट किया है यहाँ पे 5 सितंबर इसका record date है। तो जो भी 5 सितंबर से 2 बिजनेस डे माइनस करके जो भी डेट आएगा उस दिन या फिर उससे पहले आपको स्टॉक को खरीदना पड़ेगा, तब जाके आप bonus as well as split के लिए एप्लीकेबल हो सकते हैं। वापस एक बार यहाँ पे बताना चाहूँगा, 5 सितंबर से 2 बिजनेस डे माइनस करना है, जो भी डेट आएगा उस दिन या फिर उससे पहले स्टॉक को खरीदना पड़ेगा, तब जाके आप बोनस और स्प्लिट के लिए एप्लीकेबल हो सकते हैं। तो हमेशा मैं कहता हूँ Bonus Split का जो फायदा है लॉन्ग टर्म के जो शेयर होल्डर है इनको ही होता है। शॉर्ट टर्म में आपका इन्वेस्टमेंट उतना ही रहता है, सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ते हैं। लेकिन लॉन्ग टर्म में कैसा होता है, फॉर the example आपने 1000 शेयर्स बाय किए थे इनिशियल स्टेज पे और यहाँ पे 2-3 बार Bonus Split मिलके अगर 10,000 शेयर्स हो चुके, तो इसका फायदा ये होगा कि अगर कंपनी 1 रुपये का डिविडेंड देती है तो सीधा आपके सेविंग अकाउंट पे 10,000 रुपये आ जाते हैं डिविडेंड के। यही फायदा होता है Bonus Split का, शॉर्ट टर्म में इसका फायदा नहीं होगा। तो नेक्स्ट सवाल है, क्या कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर सकते कि नहीं? वो कैसे पता चलेगा? वो पता चलेगा कंपनी के बैलेंस शीट से। आप चेक कर सकते हैं कंपनी के ऊपर शॉर्ट टर्म के लिए कर्जा है लगभग यहाँ पे 114 करोड़ का कर्जा है, तो ठीक ठाक कर्जा है मार्केट कैप के हिसाब से। ये तो गए कर्जे के बारे में, इतना कुछ ज़्यादा कर्जा नहीं। नेक्स्ट पैरामीटर है क्या कंपनी अपने बिजनेस से रेवेन्यू या फिर प्रॉफिट जनरेट कर पा रही कि नहीं, आप लोग चेक कर सकते हैं। पिछले 3 साल का नेट प्रॉफिट है, 2021 में 3 करोड़ था, 2022 में 3.20 करोड़ और 2023 में 4 करोड़ का नेट प्रॉफिट हो चुका है। जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है लगातार बढ़ रहा है, एक बहुत मतलब बहुत ही पॉजिटिव साइन है share holder as well as company के लिए, क्योंकि नेट प्रॉफिट छोटे कंपनी का बढ़ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये तो हो गया नेट प्रॉफिट के बारे में। तो रिस्क क्या है? रिस्क ये है कि कंपनी एक छोटे कैटेगरी में, स्मॉल कैप कैटेगरी में आते हैं, तो ऐसे स्टॉक में क्या होता है, जब स्टॉक गिरता है तो लगातार 70% 80% गिरता है, लेकिन जब भागता है, कुछ अच्छी खबर आती है तो उसी रफ्तार से भागता है, 70-80% रिटर्न दे जाता है एक महीने के अंदर। तो यहाँ पे जो भी पैसा लगाना है खुद का स्टडी करने के बाद पैसा लगा सकते हैं। ये तो था आज का यहाँ पे वीडियो SarveshwarFoods Ltd के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।